वेरी गुड मॉर्णिंग ठो अलो फी दोस्तों स्वागत है आप सभी का वाइट एजूकेशन में दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं कि इस दस बजे की क्लास में हम आपके लिए रोज उन पैतालिस प्रश्णों का डिसकसन करते हैं आपके फिजिक्स कमेश्ट्री और बायलोजी यानि कि जेनरल साइंस का पार्ट होता है ये आपके बिहार दरोगा बिहार कॉंस्टेबल एंटी पीसी आरार भी किसी भी एक्जाम के अगर आप तयारी कर रहें या इससे की किसी भी सेक्टर के त्यारी कर रहें तो ये वहाँ पे कोशन पूशे जा सकते हैं इन फैक्ट आयोए भी प्रश्ण हम आपको यहां पे शेयर करते हैं एक हजार से भी ज्यादा कोशन आपको यहां से मिलेंगे अभी तक यानि कि छट्था दिन आज यहां पे तो अभी तक लगबग आपको 200 कुश कोशन मिल चुके हैं यहां ठीक है तो 45 कोशन का सिनारियो आपको दिया जा रहा है यहां पे दोस्तों तो 200 से भी ज्यादा प्रश्ण मिल चुके हैं अभी 1000 बाकी है कोशन हैना लगबग 800 कोशन बाकी है तो आप लोग भी इस क्यूज को अटेंड करें रेगूलर हमार से बनिये एक भी कोशन छोटना अग्जाम में यह हम अपने तरब से पूरी कोशिस करते हैं तो आप भी हमारा सायोग कीजिए और हमारे साथ जुड़िए और अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कीजिएगा चलिए सुरुआत करते हैं इस टेस्ट का और देखते हैं कि आप लोग कितना उत्तर सही कर पाते हैं अब समान्य विज्ञान से कोई भी कटिन प्रशन नहीं रह पाएगा दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल पर जाएं सब्सक्राइब के इस रेट के बटन को दबाएं चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइक सुबा के 6 बजे ये क्लास दी जाती है आपको जी हां अगर आपने अटेंड नहीं किया है तो जाएए अभी भी समय है और साम को 7 बजे ये आपको वीडियो बिलता है बिहार द्रोगा का मोक टेश्ट तो इस वीडियो को भी जरूर अटेंड करेंगे आप लो इसका दोस्त का टाइम देता हूँ आपको यहां पर जल्दी से उतर कीजिएगा अगर आप यहां पर उतर करना चाहते है तो क्यों को अटेंड करें एक भी कोशिन ना चोड़ें बिल्कुल अगर आप यहां पर उत्तर कर रहे हैं दोस्तो देखिए नोट कर लिजेगा यहां पर द्वारा और सोसित किये गें , जाने वाले रंग को मापता है, suppose मान लो आपके पास एक टी शिट है , वो ब्लेक्क लरका है तो वो कितना प्रकास को और अशोसित करता है यह हम किसी माप सकते हैं तो कॉलोरी मीटर से चाहिक है ? याद रखेंगे लेकिन प्रकास की तिबृतान अपने वाला उपकरम कौन है तो लक्समीटर अगला प्रशन देखेंगे रडार उपयोग में आता है दोस्तो थोड़ा सा जूम कर लेते हैं यहां पर रडार उपयोग में आता है किस उपयोग में आता है दोस्तो देखें यह कोशिन बहुत बा रडार का उपयोग करते हैं ठीक है नोट कर लेजीए का दोस्तो रडार जो है सब्द जो है मुलता संशिप्त रूपत है और इसका फुल फॉर्म होता है रेडियो डिटेक्शन एन रेंगिंग नोट कर लेगे क्या होता है रेडियो डिटेक्शन एन रेंगिंग ठीक है जाद रखेगा ये भी कोशिन एक्जाम में पूछा गया है और भुकम की तिब्रता को मापने वाला एक पैमाना है यह एक कह सकते हैं लॉगरेथ्मिक स्केल है यह ठीक है जिसमें की एक से लेकर 9 तक के बराबर बटा हुआ है पैमाना और रियक्टर स्केल के रूप में इसको अंसर करेंगा रियक्टर के पैमाने पर रियक्टर पैमाना में आपने के लिए प्रयोक होता है तो देखे यह भी उत्तर आप कर चुके हैं भुकमपी लहरों को आयाम के लिए दोस्तों जितने भी कोशिन यहां पर मैं दे रहा हूँ यह कोशिन अगर सेम भी मिलते हैं तो ऐसे question आपसे पूछे गया है वही question को घुमा कर पूछा गया है तो इसलिए आप लोग इसका उत्तर जरूर करेंगी ताकि question आपको समझ में आ सके भुकंपो की तिब्रता मापी जाती है बिलकुन reactor के पैमाने पे देखी चौथा question भी वही है लेकिन पूछने का तरीका अलग है ठीक है दोस्तों अगला question है कि कौन सी सुमिलित सही नहीं है उत्तर कीजिएगा यहाँ पे जो reactor पैमाना है यह आपको क्या हो गया सही नहीं है यहाँ पे भुकंप होना चाहिए था आंसर D गलत है अगला question दोस्तों हाँ पे ताप में निमलिकित में से किस पैमाने में रिणात्मक मान नहीं होता है ताप में निमलिकित में से किस पैमाने में रिणात्मक मान नहीं होता है निगेटिविटी नहीं होती है तो आंसर करें हैं दोस्तों इट सर केल्विन ठीक है, Celsius, Fahrenheit और Rumor पैमाने का मान रिणात्मक होता है जबकि Kelvin पैमाने का रिणात्मक मान नहीं होता है यहाँ पर question में नहीं बोला गया है अगला question दोस्तों निमलिकित में से भुकंप मापने वाला यंत्र कौन सा है तो भुकंप को मापने वाला यंत्र कौन सा है तो आंसर कर देंगे सिस्मोग्राफ आप भी उत्र कीजिए यहाँ पर अगर आप चाहते हैं यहाँ पर उत्र करना तो सिस्मोग्राफ जो होता है दोस्तों भुकंप की तिवर्ता को मापने वाला यंत्र है और कैस्को ग्राफ जो होता है वो पौधों में व्रिधी मापने वाले अंत्र है ठीक है यह जो है कैस्को ग्राफ यह जो है अप्शन यह पौधों में जो व्रिधी होती है उसको मापने काई की अंत्र होता है ठीक है जिसका आविस्कार भारतिय विग्या ने जगदीश चंद कि युकतियों में से किसके दोरा भुकम के तिप्रता मापी जाती है तो सिस्मोराफ Ke night के दो ठीक है कोश्चन वह है लेकिन पैटन जो है पुछने का तरीपा अलाग है हाँ क泥 सिस्मोराफ का क्या remote करता है तो भुकम या भूचाल कह सकते इसको answer हमारा C हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ठीक है चलिए सुमिलित कीजिए इसको एक बार फिर से तो सुमिलित करने वाला बहुत question पुछता है exam में और बिहार द्रोगा के mains में तो खास कर यह पूछे ही जाएंगे ऐसे ही प्रश्ण रहेंगे यहीं से प्रश्ण रहेंगे इससे question अलग होई नहीं सकता है सारा chapter wise आपको खरा रहा हूँ यहाँ पे बिहार द्रोगा के mains में आपके सारे काम आएंगे in fact NTPC में भी आपके काम आएंगे सारे question SSC में भी काम आएंगे तो सभी question का आंसर आपको खुझ से दीजिए और याद रखिएगा PDF पढ़ते रहेगा आप एट लिस्ट चीकर आंसर यहाँ पर दोस्तों हो जाएगा जिया नोट कर लिजिएगा भुकंप मापते हैं सिस्मो घ्राप से बिलकुल उठाई मापते हम दो अल्टिमीटर से बिद्धु दैरा मापते हम लोग किसे दोस्तों तो तो एमीटर में और प्रतिरोध हम ओम से यहां पर मापते हैं तो आंसर आपका क्या हो जाएगा यह ही हो जाएगा दो तीन एक चार यह कूट आपका यह हो जाएगा अगला कोशन ही यह भी सुमिलित करना है देखिए फैदो मीटर बिल्कुल यहां पर आंसर मिलेगा थोड़ा वाईमंडलिय आदिरता से और अल्टी मिटर तो उचाई से ठीक अभी मैंने बताया अल्टी मिटर का यहाँ पर आंसर क्या करतेगे दोस्तों आपका बी चार एक दो तिन अगला कोशन है दोस्तों यहां पर एक कि फैदोमीटर का उपशयों किसलीम आपने में होता है अभी आपको एक भी क्षोंडा नहीं आते में आज यहां पर बिल्गुल आपको एक भी कोस्टी Box स्वाट फाल नहीं से और सो समस्द्रों पहते अम चे पर समाठत on सेर जो मूर्सूर क्वर्थ इंप पर किसका उप्यों करता है, कैलसियम सलफेट का उप्यों करता है, जिसका लोग प्रिय क्या है, तो उसके लिए हम लोग जी हां नाम है, प्लास्टर ओफ पेरिस कहते हैं उसको, याद रखिएगा ये UDC में भी पूछा गया है कोश्ण, exam होता है UDC का जो है ना, अगला जो होता है वो thorium lethenium और cerium का ये मिश्रन होता है याद रखेंगे ये question बनता है एक्जाम में भारत में ये केरल तटड़ पर ज्यादा तर पाया जाता है कहां पायाता है केरल में केरल की राजधानी का है दुस्तों बेलकों तिरवन्तपूरम याद रखेंगे आप लोग ठीक का चालक तता विधूत का कुछालक होता है अबरग को ही यहां पर माईका कहते हैं इसका उपयोग जो है तो मुक्यता क्या होता है विधूत उद्योगों में किया जाता है और क्योंकि इसमें विधूत रोधन छमता होती है इस उच वोल्टेज को भी इसे यह उच वोल्टेज को भी सह सकता है ठीक है तो याद रखिएगा आंसर ए हो जाएगा अगला कोशिन दोस्तों निमलिखित में से किस उद्योग में अभरक कच्चे माल के रूप में परयोक्त होता है चलिए आंसर करेंगा दोस्तों यहाँ पर ए विद्धुत में ठीक है विद्धुत द्योगों में अगला कोशिन है कि निमलिखित में से द्रबों में से कौन सा उस्मा का बहुत अच्छा चालक है उस्मा का अच्छा चालक पूछा गया है ठीक है तो आंसर कर दीजिएगा दो जन्तु पारा जो एक ऐसी धातु है, जो कि तरल या द्रव अवस्था में भी पाई जाती है। जिसके चलते हैं यह उस्मा का अच्छा चालव हो जाता है। अगला कोशें हैं, दोस्तों, यहां पर निमलिकित में से North którego सरौधिक उत्तम चालव है। उस्मा का सरवाधिक उत्तमेने सबसे अच्छा चालक है आंसर करतेंगे यहाँ पर बी पारा ही है अगला कुश्यन निम्न धातू में से कौन सा समान निता ताप पर द्रब अवस्था में पाए जाता है बिल्कुल यह दोस्तों आंसर करेंगे यहाँ पर क्या पारा इटसस C आंसर क्या करेंगे निम्न में से धातू में से कौन सा ताप पर द्रब अवस्था में पाए जाता है तो पारा है दोस्तों ठीके पारा जो है चांदी जैसा सफेद होता है चमकीला धातू होता है देखा होगा आप लोगोंने अगला कुश्यन दोस्तों यहाँ देखिएगा देखिए पारा लिखावा यहां परे लिख दिया गया है ठीक है पारा याने की जहां पर आपको question में लिखा गया है कि पारा का सधार्नतिय ताप्मापी यंत्रों की उप्योग किया जाता है क्योंकि इसकी विशेस्ता क्या है अभी मैंने बताया यह उच्छ हो प्यों हम लोग करते हैं अगला कोशेन दोस्थ सी कर लिएगा नेहीं करता है को अदो छिरस लेड कोपर नहीं करता है नहीं सथा लब से बिल्कुल अभिक्रिय करता है देखेंगे दोस्तों question number यहां पर 25 देखेंगे थोड़ा सा ध्यान देजिएगा लोहा लिखा गया है यहां पर चुकि यहां भी mistake है टाइपिंग थोड़ा है ना लोहा जिसमें की प्राप्त किया जाता है वो क्या होता है बिल्कुल answer किजिएगा हेमेटाइट ठीक हेमेटाइ तो यूरेनियम प्राप्त होता है हमें ठीक है पर लोहा जो है यह हमें हेमाटाइट से प्राप्त होता है question number 26 निमलिखित में से लौ आयसको में से बैला डिला में किसका खनन होता है बैला डिला एक जगह है आंसर करेंगे दोस्तों बहुत important question है आसकता है एक्जाम में यह ठ का ठीक है जहां से लोह अयश्क निकाले जाते हैं अगला कोशन है सुमेलित करना यहां पर बिल्कुल आंसर करेंगे यहां पर चल्दी से बिल्कुल देखी थोड़ा सा जूमाउट कर देता हूं में यहां पर आप लोग अच्छे से देख लिए और सुमेलित किजी इसको च हिए उसके अलाभा सबसे अधिक मात्र में पाया जाने वाली दातू कौन सी है दोस्तों तो एल्मोनीम है सबसे अधिक लजिली तता पीटकर बढ़ाए जाने वाली दातू कौन सी है तो टो सीशा है तीक है याद रखिएगा यह आपका सुमेलन सही रही चार तीन एक दो, ध्यान रखेगा, यह question पूछा गया आपके BPSC में और भिहार दरोगा में भी पूछा गया, same question, ठीक है, तो याद रखेगा, answer आपके D हो जाएगा, चार तीन एक दो, अगला question देखते हैं दोस्तों यहाँ पे, कि निमलिखित में से किस पदार्त की अगर आपका बॉक्साइट आ रहा है, तो आप बिल्कुल उत्तर सही कर रहे हैं, और यह question पूछा गया आपके एक्जाम में, बॉक्साइट का formula क्या होता दोस्तों, यह देखिए, AL2O3-2S2O, यह इसका formula होता है, ठीक है, यह मुक्ष होता है, actually, aluminium का, और यह हमें बॉक्सा है, अगला question है, दोस्तों, यहाँ पे किनेमलिकित में से किस धादू का प्राप्त करने हैं, तो बॉक्साइट आयसकत, बिल्कुल आंसर C के जिएगा, याद रखिएगा, answer C हो जाएगा, ठीक है, अब देखते है, question number 31, 31 जो है, दोस्तों, आपको biology से कुछ कोशन मिलेंगे, अब यहाँ पे चलिए, कुछ कोशन देखते हैं, biology से भी, फिर अगले दिन हम लोग देखेंगे, यहीं से question, आपके सारे चीजे, जुगनू होता है, क्या होता है दोस्तों, एक, दोस्तों, कीट है, जुगनू जो रात में चमकता है, देखा होगा आप लोगोंने, रात के अंधेरे में जातर दिखाए देखेंगे, गर्मियों के दिनों में, ठीक है, आंसर आपका B हो जाएगा, अगला question है दोस्तों, यहाँ पे निमलिकित में से कौन सा कीट नहीं है, तो आंसर करेंगे, दोस्तों, मकडी जो है, वो कीट नहीं है, वो जो वर्ग होता है, यह एर एरेक नीडा, एरेक नीडा ग्रूप में आता यह, मकडी, ठीक है, और इसका जो एरेकनी होता है, एरेनी होता है, एक जन्तु होता है, जिसके उदर के पस्चात भाग में, यहाँ पे ग्रंथियां, यानि ग्लैंट्स, उन्सके रक्त श्राव के द्वारा जाली बनाती है, ठीक है, याद रखेगा, स्पाइडर क्या है, तो एक दूसरे ग्रूप का है, जिससे हम लोग क्या कहते है, एरेक नीडा, ठीक है, चलिए, अगला कुश्यन दोस्तों यहाँ पे कि मकडी कीट से भिन होती है, क्योंकि मकडी में पाई जाती है, क्या पाई जाती है, कुश्यन दोस्तों यहाँ पे कि जब चीटिया काटती है, तो वे अंतह छेपित करती है, जी हाँ, क्यों, चीटिया जब काटे जाने पर सरीर में फॉर्मिक एसीड का अत्छेपन होता है, यानि कि फॉर्मिक एसीड वो डालती है, जिसके प्रणाम सरुप क्या होता है, कि स कार्बोनिक स्रेनी से प्रतम सदस्य में पातित पाई जाते हैं, ठीक है, आंसर हमारा 35 वा क्या कर लेंगे आप लोग यहाँ पे, जी हाँ बिलकुल, फॉर्मिक एसीड याने की आमले, मकडियों दोरा उत्पादित रिशम क्या कहलाता है, दोस्तों, बिलकुल आंसर करेंग और उत्तर बताना, यहाँ पे, चलिये, तो एक, दो और तीन जो है, यह कथन बिलकुल सही है, ठीक है, फीता कर्मी, उभेलिंगी होते हैं, गोल कर्मी, अलग- demographic नलिंक होते हैं और फाईलरिया सुद्र कर्मी से होते हैं, लेकिन चौथा जो है यहाँ यहाँ गिनी कर्मी ए यहां पर एक दो तीन सही है यानि कि आपका उप्सन सही हो जाए यहां पर अगला कुशन है कि निम्लिकित में से किस ग्रूप के जन्तू प्राया रात्री चर होते हैं यही रात्री में निकलते हैं यही जो होते हैं मत्छडों के बारे मीं कुणस ता कथनथी है विचार कीजिए गलत भी यहatic बिलकुल देखे आंसर में आपको बता देना चाहता हम यहां पर केवल यहां पर ढूностью केवल माधा की मादा के डैने बड़े होते हैं नर्ग से नर्ग की मादा जो होती है नर्ग की अपेक्छा मादा की जो डैने होती है वो बड़ी होती है तो यह दोनों कतन सही है ठीक है केवल मादा रख चूसती है नर्ग जो मच्छड होता है और नहीं चूसता है ठीक है याद रखेगा अ अगला कोशन है निमलिखित में से कौन सी प्राणी अपनी आत्र में जल का संग्रह कर लेती है। बिल्कुल आंसर हमारा क्या होगा इट्सब बी उट जो है अपने पेट में आतों में क्या है तो जल का संग्रह करता है। इसके चलते हैं रेकिस्तानी छेत्रों में लोग उट पालते हैं ताकि उनका पेट से पानी जो है अगर कभी इमर्जेंसी ऐसा है तो निकाला जा सके या फिर वो उट जो है उसी पानी के स्टोरेज को बार-बार अपने जल के अपूरती वो पूरा करता रहता है। अगला कोश्चन निमलिकित में से कौन सा जानवर बीना पानी पीए सबसे लंबी अवधी तक रह सकता है। तो ये दोस्तों उटी है ठीक है चलिए निमलिकित में से कौन सा जानवर ठोस मुत्र उट सरजित करता है। तो ये एक थोड़ा सब विचीतर कोश्चन है तो आप आंसर कीजिएगा दोस्तों। बिल्कुल कंगारु चुहा इसका नाम है ठीक है। आंसर क्या करेंगे ए कंगारू चुहा ठीक है कंगारू चुहा जो होता है दोस्तों मैं आपके बता दो कि ये बिना पानी पीए सबसे लंबी अवधी तक भी जीवित रहता है और उट के साथ साथ ठीक है यह जो ओपर का कोशिन देखा आप लोगों ने यहां यहां पर डी हो देख करता है ठीक है चलिए कोशिन नंबर हमारा 43 सर्पों की विश गरंतियां कि समांग में होती हैं आंसर करेंगे केशुडे की प्रयाणियों में लार गरंतियों में ओके अगला कोशिन दोस्तों की साब के जहरीले विश दंत होते हैं जो की दान्ट जो होते उसके विश जो की रूपांतरित रूप है किसका बिलकुल आंसर करेंगे दोस्तों जंबी का दंत के ओके आंसर हमारा डी हो जाएगा अगला कोशिन दोस्तों की चटान पर उगने वाले पादप क्या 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 लाते हैं आंसर कर दीजिए दोस्तों शैलोद भीद क्यालाते हैं ठीक है तो दोस्तो आज की इस पुरे सिनारियो में हमने कुल 45 question आपको लाकर दिये यहाँ पे, रोज ये 45 प्रशनों का सिनारियो जो है, ये सुबा के 10 बज़े आपको share के जाता है, इसका PDF भी आपको वाइट एजूकेशन के टेलिग्राम चैनल पे share कर देता हूँ, तो वहाँ से ज जुल की वहाँ पे चर्चा करना बेर्थ है, आपका भी समय जाता है, दूसरों को भी disturbance होती है, क्योंकि सब के पास mobile है, है न, तो थोड़ा सा ध्यान रखेगा उस चीज का, ओके, चलिए, धन्यवाद आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं आपसे कल अगले वीडियो म शाम को मिलते हैं, एक बिहार दुरुआ की मेंस के पेपर पे, ओके, बाव बाई